आज के इस एडिटोरियल का टाइटल देखते हैं, यूनाइटेड दे थ्राइव्ड, यानी कि एकजुट होने के कारण वे फले फूले, यानी उन्हें फ़ायदा हुआ, उनका विकास हुआ। यहाँ हम क्या बात करने वाले हैं? यहाँ हम बात करने वाले हैं चुनावों के संबंध में। तो जो पार्टीज आंध्र प्रदेश में यूनाइटेड हुई, संयुक्त हुई, उन्होंने अपना गठबंधन बनाया, तो गठबंधन का उनको फ़ायदा मिला, उन्हों वे पार्टीज जो है थ्राइव कर गई। थ्राइव करने का मतलब होता है फलना फूलना, विकसित होना। फॉर्मिडेबल अलायंस, फॉर्मिडेबल का मतलब होता है बहुत ही लार्ज, बहुत ही ज़्यादा पावरफुल। कोई चीज़ इतनी विशाल है, इतनी ज़्यादा पावरफुल है कि आप उसे टक्कर नहीं दे सकते, उसको हम बोलते हैं फॉर्मिडेबल। अलायंस गठबंधन। Helped the TDP led coalition, coalition का मतलब भी गठबंधन, यानी कि जिस गठबंधन का नेतृत्व टीडीपी कर रही थी, तो ये जो गठबंधन था ये किस तरह का गठबंधन था? बहुत ही मजबूत गठबंधन था, बहुत ही पावरफुल था, बहुत ही ज़्यादा फॉर्मिडेबल था। और इस गठबंधन ने हेल्प की किस चीज़ में? विन इन आंध्र प्रदेश। इस गठबंधन ने आंध्र प्रदेश में चुनाव जीतने में हेल्प की। एंटी इनकम्बेंसी, एंटी इनकम्बेंसी का मतलब होता है सत्ता विरोधी लहर। In Indian state assembly elections is not rare. Rare का मतलब है जो बहुत ही कम होता है, बहुत ही विरल। तो कुल मिला के इंडियन स्टेट असेंबली इलेक्शन की भारतीय विधानसभा चुनाव में सत्ता विरोधी लहर होना कोई रेयर बात नहीं है, ऐसा होता रहता है। गवर्नमेंट्स विथ स्ट्रॉन्ग मेजोरिटीज़, यानी कि सरकारें जिनके पास बहुत ही ज़बरदस्त बहुमत होता है, कैन लूज, वे हार सकती हैं। At the end of a term, term का मतलब है आपका कार्यकाल, यानी कि कार्यकाल की समाप्ति के समय मजबूत बहुमत वाली सरकारें भी हार सकती हैं। ड्यू टू का मतलब होता है के कारण। Changed expectations from the electorate, changed expectations का मतलब हुआ परिवर्तित उम्मीदें।
From the electorate, electorate का मतलब हुआ मतदाता, यानी कि जो मतदाता है अगर उसकी एक्सपेक्टेशंस जो हैं वे बदल जाती हैं तो इस कारण किसी सरकार के कार्यकाल के लास्ट में वह बहुमत जो है खो सकती है। दस इस प्रकार से the Y S R C P's loss in Andhra Pradesh to the grand alliance of the Telugu Desam party, Janasena party, Bharatiya Janata party. तो इस तरह से अगर हम देखें तो Y S R C P को जो लॉस हुआ है आंध्र प्रदेश में, किसके सामने हार गई Y S R C P? ये जो भव्य गठबंधन था तेलुगु देशम पार्टी, जनसेना पार्टी और भारतीय जनता पार्टी का जो गठबंधन था, उसके आगे Y S R C P हार गई। तो ये जो घटना हुई should come as no surprise, तो इस घटना से किसी तरह का कोई आश्चर्य नहीं होना चाहिए। येट फिर भी the scale of the defeat, यानी कि हार का जो पैमाना था, यानी कि जिस लेवल पे हार हुई वो बहुत ज़्यादा चौंकाने वाली है। The Y S R C P could only win 11 seats, यानी कि Y S R C P मात्र 11 सीट जीत पाई। A fall of 140 from the 2019 elections, कि 2019 के जो चुनाव हुए थे, विधानसभा चुनाव हुए थे आंध्र प्रदेश में, अगर उससे हम देखें तो 140 सीटों की गिरावट आई Y S R C P में और Y S R C P को मात्र 11 सीटें प्राप्त हुई। तो सिर्फ 11 सीट जो है Y S R C P जीत पाई in the 175 constituencies in the 2024 assembly polls. तो कुल मिला के 175 जो विधानसभा क्षेत्र हैं उनमें ये जो 2024 के आंध्र प्रदेश के असेंबली पोल्स थे इनमें मात्र 11 सीटें Y S R C P को मिली। तो ये जो पैमाना था हार का, ये बात जो है बहुत ज़्यादा एस्टाउंडिंग है। एस्टाउंडिंग का मतलब है आश्चर्यचकित करने वाली है। इन वोट शेयर टर्म्स कि भाई कितने प्रतिशत वोट किसे मिले, अगर हम देखें वोट शेयर को, it suffered a 10 percentage point drop. तो Y S R C P जो है उसके वोट परसेंटेज में 10% की गिरावट आई। बट स्टिल लैंडेड, लैंड का मतलब है फिर भी उसने इतने तो प्राप्त कर ही लिए, अ रेस्पेक्टेबल 39.37 टैली का मतलब है स्कोर, लेकिन फिर भी उसने जो है 39.37% वोट शेयर के आंकड़े को छू लिया। लेकिन the T D P led alliance, लेकिन टीडीपी गठबंधन जो था डिड मच बेटर, उसने और बेहतर किया with a collective vote share of 55.3%। कितना वोट शेयर मिला टीडीपी वाले गठबंधन को? उसे मिला 55.3%। An increase of 9.75 points from 2019। तो ये जो वोट शेयर बढ़ गया टीडीपी गठबंधन का, ये कितना बढ़ गया? लगभग आप कह सकते हो 10 पॉइंट बढ़ गया 2019 से। एंड रफली द सेम, और मोटे तौर पे हम कह सकते हैं कि ये बिल्कुल सेम रहा as the drop in the Y S R C P, C P share, यानी कि वाई एस आर सी पी का वोट शेयर जितना प्रतिशत गिरा या जितने पॉइंट गिरा उतने ही पॉइंट टीडीपी का वोट शेयर बढ़ गया। दिस अलाउड इट, तो इस तरह से जब वोट शेयर बढ़ा तो उसके माध्यम से क्या हुआ? गार्नर, गार्नर का मतलब है गैदर करना, जुटाना। A lion's share, lion's share का मतलब होता है बड़ा हिस्सा ऑफ द सीट्स। तो इस तरह से जो टीडीपी गठबंधन है उसने सीट्स का बड़ा हिस्सा जो है प्राप्त कर लिया। कितनी सीटें मिल गई टीडीपी गठबंधन को? 175 में से 164। इट इज़ क्वाइट क्लियर, ये बिल्कुल स्पष्ट है दैट कि the TDP JSP alliance allowed both parties to thrive, कि टीडीपी और जेएसपी का ये जो गठबंधन था इसने आपस में एक दूसरी पार्टी को, यानी कि इन्हें, इन्होंने जो है ना आपस में जो भी पार्टीज थी इनके गठबंधन में उनको फलने फूलने में मदद की। इट हेल्प्ड देम, तो जब इन्होंने आपस में एक दूसरे की मदद की तो उससे क्या हुआ? It helped them stitch up. Stitch up का मतलब होता है कोई एग्रीमेंट है उस एग्रीमेंट को अरेंज करना। स्टिच अप क्यूमुलेटिव, क्यूमुलेटिव का मतलब है धीरे धीरे बढ़ता हुआ। Support from the Kamma and Kapu communities, तो क्या हुआ कि धीरे धीरे जो है इस तरह से टीडीपी गठबंधन को जो है धीरे धीरे सपोर्ट मिलता चला गया, किसका? कामा और कापू समुदाय का। That form their basis and also compete against the Y S R C P. और ये जो कामा एंड कापू कम्युनिटीज हैं इन्होंने टीडीपी गठबंधन का आधार निर्मित किया एंड ऑल्सो कॉम्पीट, और इस तरह से जो है ये गठबंधन वाई एस आर सी पी के अगेंस्ट प्रतिस्पर्धा कर पाया, कॉम्पीट कर पाया। By roping in the BJP. देखो रोप इन समवन का मतलब होता है किसी को इन्वॉल्व कर लेना या बिकम इन्वॉल्व इन समथिंग। तो अपने गठबंधन में बीजेपी को इन्वॉल्व करके द अलायंस, ये जो गठबंधन था इसने मैनेज कर लिया किस चीज को?
Managed to also make the election a bipolar race. Bipolar race का मतलब हो गया द्विध्रुवीय रेस, यानी कि दो खेमे हो गए, एक था टीडीपी गठबंधन और दूसरी ओर थी वाईएसआरसीपी। तो कुल मिला के अब देखो, अगर बीजेपी अलग होती, इस गठन गठबंधन में नहीं होती बीजेपी, तो त्रिकोणीय संघर्ष हो सकता था। तो बीजेपी को भी अपने गठबंधन में इन्वॉल्व करके इस पूरे चुनावी मुकाबले को बाईपोलर जो है बना दिया गया। अब अगर हम बात करें कांग्रेस की, कि कांग्रेस की क्या स्थिति है आंध्र प्रदेश में, the Congress has yet to recover from its decimation. Decimation का मतलब होता है कि बहुत ही ज़्यादा मात्रा में गिरावट आना, रिड्यूस हो जाना। After the state bifurcation. Bifurcation का मतलब होता है दो भागों में बांट देना, कि आंध्र प्रदेश को जब से दो भागों में बांटा गया तब से कांग्रेस जो है एकदम आंध्र प्रदेश में पूरी तरह से लगभग तबाह हो गई और इस विनाश से अभी कांग्रेस को उबरना है। And make the best use of the first past the post system. देखो ये वोटिंग सिस्टम भारत में यूज़ किया जाता है, first past the post system, यानी कि एक व्यक्ति किसी एक कैंडिडेट को वोट दे सकता है और जिसे सबसे ज़्यादा वोट मिलते हैं वो विजेता बन जाता है। दैट कैन अलाउ, तो ये जो हमारा सिस्टम है, वोटिंग सिस्टम है, ये पार्टीज को या गठबंधन को अलाउ करता है to get a disproportionately higher number of seat. Disproportionately का मतलब हो गया गैर आनुपातिक रूप से, higher number of seats on the basis of a decent lead in terms of vote share. तो कुल मिला के वोट शेयर के मामले में जिसे अच्छी लीड मिल जाती है, यानी कि जिसे अच्छा वोट शेयर मिल जाता है, तो कुल मिला के उसी को ज़्यादा सीट्स जो है प्राप्त हो जाती है। बट लेकिन the electoral system and the mere presence of a competitive alliance, लेकिन ये जो पूरा चुनावी सिस्टम है, और मेयर का मतलब होता है only presence of a competitive alliance, और एक मजबूत और प्रतिस्पर्धात्मक गठबंधन अपने आप में काफ़ी नहीं है इस बात को एक्सप्लेन करने के लिए, would not explain the Y S R C P loss. अब अगर हम बात करें कि भाई वाई एस आर सी पी को जो लॉस हुआ ये क्यों हुआ, तो चुनावी सिस्टम और कॉम्पिटिटिव अलायंस जो है सिर्फ इनके माध्यम से वाई एस आर सी पी की हार को हम एक्सप्लेन नहीं कर सकते, यानी कि ये दोनों बातें पर्याप्त नहीं हैं, ये दोनों बातें एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगी किसे, वाई एस आर सी पी के लॉस को। तो और क्या कारण थे?
The Jagan Mohan Reddy led government, यानी कि जिस सरकार का प्रतिनिधित्व जगन मोहन रेड्डी कर रहे थे, pumped in money, pump in money का मतलब है पैसा डालना, इनटू वेलफेयर स्कीम्स का मतलब हो गया कल्याणकारी योजनाएँ, डेस्पाइट के बावजूद ballooning debt and fiscal health issues, यानी कि बैलूनिंग का मतलब है और ज़्यादा इंक्रीज होता हुआ, बढ़ता हुआ, यानी कि बढ़ते हुए कर्ज और वित्तीय हालात ठीक न होने के बावजूद जगन मोहन सरकार जो है लगातार कल्याणकारी योजनाओं में पैसा डाल रही थी। और क्या कर रही थी जगन मोहन सरकार? एंड फोकस्ड ऑन, और जगन मोहन रेड्डी सरकार ने इस बात पे फोकस किया on a targeted delivery of subsidies and benefits, कि जो टारगेट सेट किया गया है उस अनुरूप जो भी बेनिफिट्स हैं, जो भी सब्सिडीज़ हैं वो मिलनी चाहिए। तो कुल मिला के बढ़ते हुए कर्ज और सरकार की जो वित्तीय हालत थी उसको नज़रअंदाज किया गया। But Andhra Pradesh record on the growth and development front has left much to be desired. लेकिन आंध्र प्रदेश के रिकॉर्ड की अगर हम बात करें कि भाई आंध्र प्रदेश में कितनी ग्रोथ हुई है, कितना डेवलपमेंट हुआ है, तो इस मोर्चे, फ्रंट का मतलब है मोर्चा, तो जब हम बात करेंगे ग्रोथ की, जब हम बात करेंगे डेवलपमेंट की, तो काफ़ी कुछ है जो कि अभी अचीव किया जाना बाकी है। टू बी डिजायर्ड का मतलब है जिसे पाया जाना चाहिए, जिसे अचीव किया जाना चाहिए। तो कुल मिला के ग्रोथ और डेवलपमेंट के मोर्चे पर अभी काफ़ी कुछ है जो कि अचीव किया जाना बाकी है। सिंस इट्स बाइफर्केशन, कि जब से आंध्र प्रदेश का बाइफर्केशन हुआ है, इसे दो भागों में बांटा गया है। Telangana has emerged, Telangana has emerge, emerge का मतलब होता है उभर के सामने आना। तो बाइफर्केशन के टाइम से ही तेलंगाना जो है उभर के सामने आया है। किस रूप में? With the highest per capita income among major states, यानी कि जो बड़े-बड़े राज्य हैं उनकी टक्कर में तेलंगाना चला गया है। यानी कि तेलंगाना जो है एक तरह से जो है हाईएस्ट पर कैपिटा इनकम वाले राज्यों में शामिल हो गया है। जबकि आंध्र प्रदेश इज रैंक्ड टेंथ, जबकि पर कैपिटा इनकम के आधार पे आंध्र प्रदेश की रैंक कितनी है? दसवीं। तो कुल अब देखो यहाँ पे देखो कितना अंतर है। एक तरफ है तेलंगाना जिसकी हाई।